इसमें आकांशा सिंग फर्स्टी एंवीबियो स्टूडेंट एड गोवर्मेट मेडिकल कॉलिज दौसा राजस्तान सो जो आज का वीडियो होने वाला है इसमें मुझे काफी लोग कमेंट करके बोल रहे थे काफी लोगोंने बोला भी था कि दीदी आपना जिसे मौक पीपर करते हैं इस पर एक वीडियो डाले क्योंकि हमें मौक पीपर अटेम्प करने में काफी प्रॉबलम होती है ना इनो वो काफी नॉमल रीजन है क्योंकि जैसे अगर हम अभी ही बात करें अभी जो आपका भी आप मेंसे काफी लोगोंने अपना जो मौक पर होता है उसे देनी है तो अब भी आपकी पास सेवन मन का टाइम है इसमें आपको अपने जो बैक लॉक्स है उन्हें कवा करना है आपको अपना जो रिवीजन है उसे अच्छे से करना है एं देन उसके बाद आजाता है सबसे इंपर्टेंट पार्ट एन आल से की काफी लोग क्या करते हैं कि पूरे साल अच्छे से थियोरी तो वो कर रहे हैं उनकी थियोरी काफी अच्छे से हो भी रही है बट जस्ट बिकाज वो मॉक पेपर को इतना इग्नोर करते हैं तो उनका बाद में जाके जो स्कोर है वो अच्छे से इंप्रूवी नहीं हो पाता राइट आपको हमेशा ध् अगर अब आपका जो पढ़ा है यह अपका जो स्टड़ी मिटेरियल है यह जो भी आपका जो स्काट स्केड्यूल वो सही चल रहा है इत मीनिस काफी सार अच्छे से कवर हो गया है इस अगल अगर आपका 80% सलेबस अभी तक कवर रहे दैन आपना क्या कर सकते हो कि एक हफत तब करना चाहिए तो देना के समि literature था मनें। प्रेशर होता है उसे हैंडल करना तो आप अच्छे से कर पाएंगे ओके सबसे पहले बात करूं मेरे जो मांग पेपर अटेम्टिंग स्ट्राटेजी होती थी तो मैं आपने जो एक्सपीरियंस जो मैंने जैसे आपना नीट का पेपर दिया था नीट के नाइम पर जैसे अट पर गई थी तो महां पर काफी जादा स्टूडेंट है तो उन्हें देखके मुझे लगनी रहा था कि यार क्या होगा पेपर में युनों कि नीट पेपर कितना टफ आता है इतना जादा कॉंप्रेशन बर देन जब मैंने अच्छे से पेपर को टैम किया अच्छे से हर जैस से अगर आप एक सही अप्रोस से अपने मॉक पेपर को टाम करेंगे तो आपकी माक्स में काफी जादे इंप्रूवमेंट आपको देखने को मिलेगा सबसे पहले वो बायो को करते हैं then chemistry को करते हैं and then physics को करते हैं कई लोग थोड़ा जैसे मैंने अपने टाइम पर थोड़ा क्या किया था experiment भी किये थे क्योंकि जैसे मैं कभी कई कई बार people में करती थी कि पहले chemistry कर ली देन उसके बाद फिर बायो की and then physics so that कि मुझे थोड़ा लगे कि यार अगर कुछ नया ट्राइब करते हैं तो थोड़े marks इंप्रूफ हो रहे है या नहीं पर देना थोड़ कि नहीं मुझे बायो मेरा काफी स्ट्रॉंग है बायो में मार्क्स भी सबसे दाद आते हैं क्योंकि हमें बता है बायो अकेला हमें 360 मार्क्स दे सकता है तो देना थोड़ा कि नहीं है सबसे पहले बायो यह अच्छे से अटेंब करना चाहिए बट अगर पहले कीजिए फिर कई बायो को पहले करके देखिये तो उससे आपको पता चलेगा कि आपको क्या स्ट्रॉंग है अगर आप कुछ जैसे आपने अगर केमिस्ट्री पहले अटेम किये देन बायो की और अगर आपका जो स्कोर है वह 20-30 नंबर से बढ़ रहा है तो I think that is the right decision for you okay so talking about my need attempting strategy जो मैंने अपने एक्जाम के दिन क्या था मैंने सबसे पहले बायो की थी देन उसके पाद केमिस्ट्री की थी and then last work the physics okay so first of all I say औो कि पाउयो के लिए अब बायो के लिए मैंने क्या क्या था वहीं से चाहिक्तो से अध्या है कि आपको क्या mistyक में नहीं करनी है जैसा कि टोपर्स बस 50-20 मिनट10 यह सबसे ब्रूत सद्ट सद으면 से आपके मार्क्स इंप्रूम नहीं होंगे कभी खरें or को मैंस मार्कीं होते हैं तो हमें कभी खरेंस estáb इसके पर दोडेक दिन कोइट ऐ। मैंने चाहिए विभी ख equipped बीलक DiES का थे उसके अच चल बाद आद यहाएं पश्कितर सलकेते इंचे इन是 उसके बाद जो माई normal question होते हैं that is like four option वाले जिसमें से कोई correct होता है that is also there then उसमें statement वाले question भी थे कुछ कि जैसे आंको 4-5 statement दे दी and then पूछा कि इनमें से correct कौनते हैं और like incorrect कौन सा है ऐसा scenario तो सबसे पहले जो मैं trick बता रही हूं आपको बायो में question पढ़ा अच्छे से हमेशा जाधर time question पढ़ने में लगाना चाहिए rather than आप answers को देख रहे हो अच्छे question को पढ़ा करो जब question पढ़ो तो अपने हाथ में जो पैन होता है उसे जो भी incorrect correct वहने अच्छे से mark कर दिया करो अगर कुछ ऐसा पूचा है कि what like among the following which is not correct not correct in the sense आप correct तो पढ़ लो कि आपने not नहीं पढ़ा होगा रही तो ऐसे words को कभी भी ignore नहीं करना अगर आपको लगता है यार ऐसा हो गया तो उसे double बहुत you know मतलब बहुत अच्छी तरीके से mark कर लो कि आपको हमेशा ध्यान रहे not correct it means कि उन्होंने गलत पूचा है तो गलत ही डूणना है इन में से पूचा है कि इस में से कौन सा इनका example है आप से पूछ लिए पॉरिफेरंस का example बताओ और अगर ऐसे पूछ लिए यह तो पूछ आपको अपने पूछ पर आप अपने हमेशा है कि अच्छे से पढ़ना है टिप नम्मो वन हमेशा को अच्छे से पढ़ने में टाइम लगाओ एंदेन उसके बाद आंसर केवफुली पढ़ो और देन आंसर को टिक करो राइट उसके बाद सेकेंड फॉल हमेशा फर्स्ट जब आप पहली बार साना लाइक जो अपने 100 कुशन होते बायो में अपने बेसिकली उनमें से 90 करने होता है तो जब आप उन्हें कर रहे हो तो ऐस आपके पहली बार में सारी कुशन हो जाएंगे चाय लग आपको बायो किती भी अच्छी है विए इवन तो मैं ने पहली बार एक्टी बार एक्टी आप कर लो जब सारा पीपर हो जाए उसके बाद दुबारा उन पर आओ और फिर उन्हें थोड़ा टाइम देके साल करो हर अब कि आपके लिए इकौली इंपारटेंट है आपको किसी भी क्यूशन जो फिजिक्स का किविशन आपको चाड़ नमबर देगा वही बायो के क्योशन देगा राइट ता आप ऐसा नहीं कि जब जल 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 दी कर ली ताकि मैं फिजिक्स पे जा सकू ऐसा करने से आप सबसे पहले एक बार में अगर सारी क्यूशन नहीं हो रहे है कोई बात नहीं जब सेकिंड बार आओगे उन्हें अच्छे से ध्यान लगा-लगा के क्यूशन कर लिए ठीक दैन कमिंग टू टिप नंबर थी वुड़ी अब एक ट्रिक होती है देखो मैं बताते हो जो अगर आपको कोई क्यूशन नहीं भी आया तो आप पहले क्यूशन अच्छे से पड़ो उसके बाद उसमें से क्या गलत चीज़ें लग रही है कि यह तो कभी भी आंसर नहीं होता इसे बोलते है और यह तो इस कभी आपने यह तो यह तो यह तो यह को रहार ग्री आपशं किया था मैंने शचे पहले देखा फ्रिकेंद से बास पड़ा है उसके बाद ऑ्प्शन पढ़ना चालो किया यह तो बिल्कुल नहीं होगा सेख़़ वाला तर्ड वाला हो सकता है फोर्ट वाला तो यह होता है, ruling out करके solve करना, I think this is the best way to do MCQs for bio, जब आपको कुछ भी ऐसा लगे कि यह थोड़ा क्यूशन तफ लग रहा है, क्योंकि जब आप ऐसे जो गलत वाले क्यूशन होते हैं, उन्हें हटा देते हो न, आपके पास सही option आजाता है, तो आपको यही करना, को सही के पीछ नहीं भागना, को गलत को काट देना है, कि यह तो गलत है, यह तो कभी answer नहीं होगा, and then आप अपने आप आपका जो right answer होगा, उस पर पहुँच जाओगे, तो ऐसे करके आपके bio के question तो अच्छे से सही हो जाएंगे, then now coming to the diagram based question, diagram based question थोड़ा, I know थोड़ा उन्हें याद करा tough हो जाता है, because काफी सारे हैं हमारे पास, तो आप ऐसा करा करूँ कि जब एक बार ऐसा session बना लो अपना bio के लिए, कि इस बार जब मैं अभी 11th और 12th के NCID पढ़ रहा हूं, तो इसमें से मैं सिफ बायो, मतलब जो diagram diagram है, उन्हें ही अच्छे से याद करूँगा, so that कि आपके diagram एक बार में हो जाए, और diagram में ऐसा नहीं सिफ diagram याद कर दिया, वो क्या करते हैं, diagram की labeling की गायब कर देते हैं, और आप से 3-4 labeling एक साथ पूछ लेते हैं, तो इसलिए आपको diagram अच्छे से करने हैं, diagram किसी भी chapter के नहीं छोड़ने, even though 12th में काफी साथ diagram है, वो first, second chapter में, वेज़िटी रीप्रडेक्शन वादे चेप्टर में, तो उनको अच्छे से करके जाना है, ओके, then now coming to, assertion, region type questions आते हैं, उनके लिए क्या करना, assertion, region नहीं आए, तो सबसे बहुत अच्छे से पढ़ो, कई-कई बार तो ऐसा होता है, कि हमें लगता है, कि assertion सही है, reason तो बिल्कुल ही गलत है, तो वो तो question आप सही से कर लोगे, या तो फिर assertion गलत है, reason तो वैसे तो पढ़ते हो जाते हैं, like then coming to, कि assertion इसका सही explanation है या नहीं, तो execution में आपको ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना होता, मैं पहले ही बोल चूँ, कभी भी deep thinking में नहीं जाना होता है execution के लिए, कि यार ये इसका सही explanation होगा या नहीं, अगर कोई चीज़ लिखी है, और जैसे assertion आपको कुछ दिया है, then that is correct, कभी भी ऐसा नहीं करना है कि जादा उस assertion reason में बिल्कुल गुस गए हैं, और से कैसे भी improve या कुछ भी करने की गलत करने की कोशिश करना है, ऐसा नहीं करना है, जा assertion reason में जितना हो सके अपना थोड़ा कम दिमाग का यूज़ करना है, and then उसे एकदम जैसे कि आपको ऐसा सोचना है कि यार जो एक्जामिनर है उसने क्या सोच के इस question को set किया होगा, मुझे भी उसी mindset से solve गहना है, so that आपका वाले question भी साही हो जाए, and now coming to the last type of question, that is like the matching ones, the matching ones में सबसे पहले यह आप कर सकते हो, जैसे आपने उन्हें match किया, then उसके पाद आप लिख सकते हो कि यह question है, इसमें B, A, C, D, ऐसे करके है, तो उसे जो आपका space होता है उसके पास में लिख लो, then option को अच्छे से ढूण लो, because मैं बताऊं तो जो मेरे exam में दो क्यूशन गलत होए थे बावयो में, और देन हमेशे अपने exam को अपने पूरा पेपर उसे double check किया करो, कि बावयो के एक बार कर लिया, उसके बाद chemistry and physics, then again बावयो के एक बार check करके फिर उसे fill करना start किया करो, so that कि आपका कोई भी wrong mistake ना हो bubbling में, और हमेशा like bubbling को सही time दिया करो, especially I would say, बावयो में काफी जादा bubbling करनी होती है, तो जल्दी बाजी करना लग जाता है, but just make sure कि बावयो आपको 306 number देगा, तो बावयो में तो बिल्कुल भी यह गड़बर नहीं करनी कि bubbling करती है, okay, now coming to chemistry, so chemistry, now I'm talking about chemistry, so chemistry के लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले chemistry में तीन तरह के अपने होंगे, तीन तरह में वो डिवाइड़ेड़े, that is like inorganic, then organic and then physical, inorganic में में मेरा क्या अप्रोच रहता था, तो inorganic में मेरा सेमी अप्रोच था, कि यह तर में 4 questions होते थे, like 4 options होते थे, so 4 options में क्या करती थी, कि यह तो answer नहीं होगा, यह भी answer नहीं होगा, यह answer नहीं होगा, and then that is, like यह correct होगा, right, यह कर लिया, उसके बाद अगर कभी जैसे block chemistry में, like block chemistry में से question आ गया, then I used to, like हर चीज को अच्छे से mark करना, right, क्योंकि आपको कही बाद आपने कही लाइन हैं नहीं पड़ी होथी, जैसे मैं आपने नीट टॉंटी-टॉंटी का पेपर में बता हूँ, तो मैंने जो calcium वाला question आया था, right, कि आपकी बादी में कितना calcium होता है, तो ऐसा question आप किसियों को भी याद नहीं रहेगा, आप हर लाइन याद नहीं कर सकते, right, but just because, उन्होंने पेपर देखो, पेपर NCRT में से आया है, पट NCRT की हर लाइन याद करना बहुत मुश्किल होता है, because आपके पास 10 NCRT की books है, और उनकी हर लाइन में से हर point, किसी पे भी question मन सकता है, right, so मैंने क्या किया था अपने पेपर में, मेरा इन और इन और इन के सारे questions रही थे, तो मेरा यही plan था, कि मुझे ruling out करके करना है, क्योंकि मुझे पता है, अगर मैं सही को ढूड़ूँगी, तो मुझे गड़ बढ़ हो सकती है, पर अगर मैं जो गलत वाले answers है, उन्हें remove कर दूँगी, तो मैं सही तक बहुत जाऊंगी, ऐसे करते करते, तो मेरा इन और इन और इन और इन और इन और इन तोड़ी learning based है, और आपको यह करना है, अच्छे से NCRT याद करना, अच्छे से ruling out करके अपने paper को करना, इन और इन के लिए, तो आपको अपना दिमाग यूज़ कर सको, रूलिंग आउट के ताइम पर आपको अपना brain यूज़ करना होगा, कि यह तो अंसर अभी भी नहीं होगा और तब आप ऐसा करोगे तो आप सही तक पहुंची जाओगे आपको अपने मिस्टेक्स डेली दिखेंगे तो आप जल्दी इंप्रूव कर पाओके तेन मेकनिजम में क्या करो मेकनिजम में आपको दिया होता आपको जो बगल में इस्पेस होता है उसी पर लिखके से शॉल कर लिया गरो पूरा कि यह यहां पे आएगा शीच तेन बन रह करो इंटेक्स अच्छे से क्या करो तो आप से गड़ बढ़ नहीं होगी और उसके बाद जो भी मेकनिजम्स यूज हो रही है पीवाइक्यू में उन्हें तो कभी भी छोड़के नहीं जाना राइट क्योंकि वैसे ही उसी के बेसिस पर आपका मॉक आने वाला है आपको हमे आपको फिजिक्स आपको फॉर्मला लिखना है आपको कंसेट लिखना है आपको अच्छे से डेफिनिशन से आद करके जानी है कि इसमें से NCRT में से डेफिनिशन याद करके जानी है and then yeah it is similar to that आपको इसमें है कि थोड़ा you know ऐसा लग सकता है कि यार आंसर यूनिट्स का ह आपको पूछा है मिली जूल में आप जूल में निकाल के आजाओ या something like millimoles and all these type of things अगर दो कॉंसेट यूज हो रहे तो just आपको अपनी फॉर्मला शीट्स हमेशा तइया रखने को बोला है तो आपको वह में तया रखनी है अपनी चैप्शल शीट्स होते होने तया रखना है and then उसके बाद आप क्या कर सकते हो कि अगर आपको ऐसा लगे ना कि ऐसा type of fusion में से हमेशा गलत होता है आपको आपको ऐसा type का क्यूशन आएगा जैसे मुझे रोटेशन की क्यूशन गलत होते हैं चाहिसे मैं कितना भी कर लूँ तो वैसा आप उन्हें कर सकते हैं उस पर जादा focus कर रहो and then उसके बाद बात करो physics में कैसे type के आपको question देखने को मिल सकते हैं आपको physics में भी assertion देखने को मिल सकता है I'll say मैं यह सोच्छ सकते हो कि मैंसे लगता है ऐसा आने के chance है future in the sun and then उसके बाद आपको matching type को I won't say matching type ऐसा दिख सकता है कि you know like isothermic, adiabatic, ऐसे type of thermodynamics में जैसे आपको terms पता होगी तो उनकी आपसे definition पूछ ले ऐसा type बन सकता है तो आपको तयार है कि कैसा भी question आए, matching वाला है, आपको card लेना है, assertion reason आए, physics में तयार है न, अच्छे से NCRT बढ़के जाना उसके लिए, right, तो आपका गलत नहीं होगा relation आ रहा है, कुछ और कोई tough question आ रहा है, तो just make sure कि आप अच्छे से NCRT तो पढ़ो, ताकि आपका वैसा NCRT में से कोई question आया न, तो वो गलत नहीं हो, उसके बाद अगर units का ध्यान रखना अच्छे से, I still remember, मेरे question just गलत हो गया था, because मैंने unit का ध्यान नहीं रखा, तो इस नहीं है, तो थोड़ा दूर जाके कर लो, तो वो भी चलेगा, then उसके बाद unit conversion का ध्यान रखना है, formula अच्छे से करना है, और जब concept वाला question है, तो क्या करो, जो सबसे पहले आपको दिया हो, जो भी information दियो, उसे लिख लो, then उसके बाद formula लग रहा है, उसे solve कर लो, and then इसके बाद, फिर equation को वहीं पर solve करना, start करो, तो ऐसे करके आप, जो steps होते है, normal step, 1, 2, 3, ऐसे करके, divide करके, and then, फिर equation पर जाओ, so that की, आपको, मतलब, शुरू से शुरू करो, ऐसा नहीं आपको कुछ दिया है, आपको, जिस आप से पूछा है, what is F equals to MLA, ऐसे करके, आपको, इस concept पे आपको, आपको, एक्सेरेशन दिया होगा, तो आपको एक्सेरेशन दिया होगा, then आपसे force पूछी है, अगर एक्सेरेशन नहीं दि अच्छा है, इसे भले, आपके मौक में आपके नमर का माजो, नीट में अच्छा स्कोर कर पाऊगे, क्योंकि हमेशा ऐसा नहीं होता है, कि पेपर कहीं से भी बन जाता है, पेपर हमेशा जो पिछले PYQs होते है, उनी से उनी को base बना के, नया modified paper तेयार किया जाता है, right, so आपको यही ध्यान दखना है, पेपर में जल्दी बादी किसी भी subject में नहीं करनी, हर subject को अच्छे से time देना है, पेपर को double check करना है, और सबसे important, bubbling, right, अभी से practice करो, जब भी अगर घर भी टेस्ट दोना है, हमेशा यह ध्यान दखो कि OMR रखो, मैंने तो काफी सारे OMR की practice क अच्छे से पहले क्योंकि मुझा दखता था, bubbling mistake is the most stupid type of mistake, जो कोई भी कर सकता है, क्योंकि bubbling is just like, I know, काफी pressure होता है, exam की time पर, तो हम bubbling mistake कर देता है, आपको ऐसा नहीं करना है, I think, बस यही आपको धार लखना है, पेपर में हर चीज, जब भी आप पेपर करें, पेपर से पह होगा है, ऐसा भी नहीं करना है, हमेशा अपने आपे confidence रखना है, and just make sure कि आप अच्छे से paper को एगदम cool mind से अपने paper को attempt कर रहे हो, जादा stress नहीं लेना है, अगर पेपर में mocks में number कम भी आ रहे है, तो अपनी mistake से सीखना है, right, आपको जो mocks आपका decide नहीं करते हैं कि आपक में mocks से अपने need के exam में, right, so मैं आपको यह ही कहूँगी, mocks देना, like आपको just paper को attempt करना important होता है, rather than just thinking about your marks, marks तो बाद में improve हो जाएंगे, अगर आप अपनी mistakes को ध्यान होगे, तो देन उसके बाद आपके marks improve होते ही जाएंगे, आपका, बस आपको यह ध्यान लगना है कि मै जो test दे रहा हूँ, उसका main purpose यह है कि मुझे अपनी mistakes का पता चल जाए, so that कि मैं अपनी mistakes को improve कर सकूँ, right, so that's it for the video, I hope to see you guys in the next video, till then bye, अच्छे से paper को attempt करना, अच्छे से पढ़ाई करते हो, and don't forget to like and subscribe, okay, so that I can upload more videos like this, see you then, bye.